Hello student, how are you? I hope all are fine and safe. Students, in last video we have learned chapter number one, राग की रस्सी। आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ आपको फलों फसलों का त्यौहार। फसलों का त्यौहार। Now let's start this chapter. सारा दिन बोरसी के आगे बैठकर हाथ तपतपाते हुए गुजर जाता है। कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए और यहाँ हम सूरज के के इंतजार से आस लगाए बैठे हुए हैं। पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है। आज सुबह तो रजाई से निकलने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। सारा दिन बोरसी यानी कि अंगीठी, बोरसी यानी कि अंगीठी, कि सारा दिन बच्चों जब ठंड होती है, ठंड में क्या होता है, सारा दिन अंगीठी के आगे निकल जाता है। कैसे? ठंड की वजह से। खिचड़ी यहाँ कहा गया है, कहाँ तो खिचड़ी के समय, खिचड़ी यानी कि मकर संक्रांति, मकर संक्रांति के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए। तो कह रहे कभी तो जब मकर संक्रांति का त्यौहार आता है तो वह कई फसलों के त्यौहार के फसलों के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है मकर संक्रांति। तो कह रहे कहाँ मकर संक्रांति की शुरुआत में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए और यहाँ क्या है, आज सूरज जो है निकल ही नहीं रहा है, सूरज के इंतज़ार में आस लगाए बैठे हुए हैं, पूरे दस दिन हो गए सूरज दिखाई नहीं दे रहा। आज सुबह तो रजाई से निकलने की हिम्मत ही नहीं होती। बच्चों जब ठंड होता है ना, ठंड में रजाई से निकलने का मन ही नहीं करता, जी करता रजाई के अंदर ही बैठे रहो। बाहर देखने तो बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं हो रहा, लेकिन घर में घर में हो रही चहल पहल, घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है। रह रहकर कानों में कभी कभी चापाकल के और कभी कभी चलने की चापाकल, कभी चलने की और कभी पानी की पानी के गिरने की आवाज़, तो कभी किसी के हाँक लगाने की आवाज़ भी, कभी किसी की बातें करने की आवाज़ आ रही है, किसी के बोलने की आवाज़ आ रही है, कहीं पानी चलने की आवाज़ आ रही है। जा भाग के देख कैरा को पता आइल के नहीं, ऐसी आवाज़ आती है कि जा भाग के देख कि केरा का पता आइल के, के ना, ऐसी ऐसी आवाज़ें आती हैं। जैसे कि आप खड़ी बोली बोली जाती है या फिर राजस्थान में, तमिलनाडु में अलग अलग भाषा बोली जाती है, तो इसमें भी अलग अलग भाषाओं का प्रयोग किया गया है। तो उन्होंने कहा ऐसी ऐसी आवाज़ें आती हैं तब पता चलता है कि सुबह हो गई, अब तो उठने में ही भलाई है। ऐसी बात सुन के तो जब पानी की आवाज़ आती है या चलने की आवाज़ आती है, चहचहाने की आवाज़ आती है या किसी की बातें करने की आवाज़ आती है, तब पता लगता है कि अब उठने उठने का समय हो गया है। नहा धोकर हम सभी एक कमरे में इकट्ठा हुए। दादा और चाचा क्या सफ़ेद चकाचक मार लगाई धोती कुर्ता पहना हुआ है और खिचड़ी खिचड़ी में ऐसन ठाट ऐसन ठाट हम पहले कबो ना देखी, देखनी, सारा दे कनकना देता। पापा ने कहा, भी पापा बोलते हैं कि खिचड़ी के समय ऐसे, ऐसी हमने कभी नहीं देखी कि जैसे क्या है कि जो बाप, पापा हैं, दादा हैं, उन्होंने क्या कर रखा है, कुर्ता पजामा पहन रखा है, धोती पहन रखी है और चाचा ने भी, उन्होंने सोचा शायद आज धोती में उन्हें ठंड कुछ ज़्यादा ही लग रही है, तो पापा इस तरह से बोल रहे हैं खिचड़ी में ऐसन ठाट हमने पहले कबो ना देखी, तो हमने कभी ऐसे नहीं देखा। सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी थी। आज दादी ने अपने बाल धोए हैं। झाग सफ़ेद सेल, सेमल, सेमल यानी कि सेमल की रुई, यानी कि सफ़ेद रुई के जैसे हल्के फुल्के बाल, बिल्कुल सफ़ेद ऐसे लग रहे हैं दादी के बाल जैसे सेमल की रुई हो। गौर से देखने पर भी एक भी काला बाल नजर नहीं आता, बिल्कुल धुली धुली सी लग रही हैं। ऐसे लग रहा है दादी बहुत दिनों बाद नहाई है, पूरी धुली भी लग रही हैं, हम्म, धुली धुली लग रही हैं दादी। उसने सामने केले के कुछ पत्ते रख, कतार में रखे हुए हैं, जिस पर तिल, गुड़, मीठा गुड़, चावल, मीठा यहाँ पर गुड़ को कहा गया है, चावल आदि छोटे छोटे ढेर बने हुए हैं। हमें बारी बारी से उन चीज़ों को छूना है, सभी चीज़ों को छूना है, प्रणाम करना है। प्रणाम के लिए कहा गया, किसने कहा? दादी ने कहा। जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीज़ों को इकट्ठा करके दान में दे दिया गया। आज तो अप्पी ददिया बुरी फंसी, उन्होंने ना तो चूड़ा दही ही पसंद है और ना ही खिचड़ी, पर आज फरमाइशी नाश्ता नहीं चलेगा, उन्हें दोनों की दोनों की दोनों ही चीज़ें खानी पड़ेंगी। आज खिचड़ी जो है, खिचड़ी यानी कि मकर संक्रांति, खाने खिचड़ी खाने के लिए सभी ने गया और तिल क्या किए सभी ने गया और तिल क्या किए, गया और तिल गुड़ चीनी के तिलहुट को बड़े चाव से खाया। खाते ही खाते सोच सोच खाते खाते सोच रही थी कि कितना अलग है ना खिचड़ी जो अभी हम मना रहे हैं। मकर संक्रांति, यहाँ पर खिचड़ी को मकर संक्रांति कहा है, लेकिन क्या खा रहे हैं सब? खिचड़ी ही खा रहे हैं, चीनी और गुड़ के साथ, तिल के साथ। बच्चों आपने देखा कि मकर संक्रांति पे क्या होता है, सबके यहाँ खिचड़ी बनती है, बनती है ना, काली दाल की खिचड़ी बनती है, दाल दान भी की जाती है। बच्चों आप जब गांव में जाते हो, गांव में दादी अनेक त्यौहार मनाती है जो मम्मी शहर में नहीं मनाती, गांव में जाकर मनाती है। तो दादी क्या करती है, कुछ ऐसे त्योहारों में कुछ ऐसा करती है कि आपसे पूजा करवाते हुए हाथ लगवाती है, आपको नए कपड़े पहनाती है, पहले तो नहा धो के, फिर वो कहती है इन्हें टच करो, टच करने के बाद उन चीज़ों को दान में दे देती है। होता है ना ऐसा, मम्मी भी ऐसा करती है, दादी भी ऐसा करती है। तो वो जो बच्चा है वो बोल रहा है कि हमारे यहाँ भी ऐसा ही हो रहा है।
खिचड़ी मनाते हैं, उस, उसकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी। क्या जब हम स्कूल में कोई खिचड़ी मनाते थे तो उनकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी। छुट्टी का दिन, नाव में बैठकर गंगा के सैर और फिर टापू के बालू में दौड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना, कितना मज़ा आता था। इधर हम पतंग उड़ाते थे और वहीं थोड़ी दूर गुरुजी और या फिर गुरुजी या विमला दीदा, आनंद जी, झिलमिट भैया सब मिलकर ईंट से बने चूल्हे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे। आपने देखा मकर संक्रांति वाले दिन कई मंदिरों में खिचड़ी बनती है बड़े बड़े बर्तनों में, या फिर आसपास दुकानदार भी अब बनाने लग गए हैं और उन्हें क्या करते हैं, दुकान पर ठेली की तरह लगा देते हैं और जो भी आता जाता है उसको खिचड़ी खिलाते हैं या गरीबों में खिचड़ी बांटी जाती है। हम भी बीच बीच में उन पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए मटर और प्याज छीलने बैठ जाते। वैसे ही खिचड़ी फिर दोबारा खाने को नहीं मिली। वाकई डंग कैसा भी हो, रंग कैसा भी हो, पर है ये खुशी का, खुशियों का त्यौहार। बच्चों, आपने देखा शादी वगैरह में अगर गांव जाओ, गांव में क्या होता है, प्याज आलू छिल रहे होते हैं तो हम हम भी उनके साथ बैठ जाते हैं, दादा के साथ, चाचा के साथ, मामा के साथ हम भी काम करने लग जाते हैं, तो अच्छा लगता है, कुछ अलग सा लगता है। ऐसा लगता है सब जैसे बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ हमारे परिवार में आ गई हों। जनवरी माह के मध्य में भारत में लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़े हुए कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है। बच्चों, अगर क्वेश्चन आए ना कि भारत भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा त्यौहार कब मनाया जाता है, तो जनवरी माह के माध्यम में, मध्य में, ठीक है बेटा। कोई मध्य जो बीच का होता है जनवरी माह का महीना पंद्रह सोलह ऐसे, ठीक है। कोई या फिर तेरह जनवरी को होती है लोहड़ी, तेरह को होती है ना मकर संक्रांति, चौदह को मकर संक्रांति होती है, कई बार पंद्रह को आ जाती है। तो कोई फसलों के त्यौहार हो जाने पर खुशी बांटता है तो कुछ लोग इस उम्मीद में खुश हो जाते हैं, होते हैं कि अब पाला कम होगा। क्या होता है, मकर संक्रांति जब आती है ना, ठंड कम होने लग जाती है, तो कुछ लोग तो इसलिए भी खुश हो जाते हैं, कुछ लोग तो फसलों को लेकर खुश होते हैं कि फसल अच्छी होती है और फसल की खुशी में खुशी में रहते हैं, और कुछ सोचते हैं चलो वो ठंड हटी, अब थोड़ा सा पाला कम होगा, मतलब ठंड कम होगी। सूरज की गर्मी बढ़ने से खेतों में खड़ी फसलें तेजी से बढ़ेंगी। सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नजर आता है। इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर में आने की खुशी का इंतजार करते हैं। तो अगर पूछा जाए खिचड़ी के दिन क्या करते हैं लोग, तो मकर संक्रांति के दिन क्या करते हैं, तो आंसर में ही आएगा, इस दिन लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों को, फसलों के घर आने की खुशी में इंतजार करते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांत, असम में बिहू, केरल में ओनम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, झारखंड में सरहुल, गुजरात में गुजरात में क्या है? पतंग का पर्व सभी खेतों और फ़सलों से जुड़े त्यौहार हैं। बच्चों, ये जितने भी त्यौहार मैंने अभी बोले हैं, ये किससे जुड़े हुए हैं? फ़सलों से जुड़े हुए त्यौहार हैं। इन्हें जनवरी के मध्य अप्रैल तक अलग अलग समय मनाया जाता है। झारखंड में सरहुल बड़े जोश, जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है। चार दिन तक इसका जश्न चलता रहता है। अलग अलग जातियाँ इसे अलग अलग समय में मनाती हैं। स्थल लोग फरवरी मार्च, संथाल लोग फरवरी मार्च में तो ओरांव लोग इसे मार्च अप्रैल में मनाते हैं। आदिवासी आमतौर पर प्रकृति की पूजा करते हैं। सरहुल के दिन विशेष रूप से साल के पेड़ की पूजा की जाती है। यही समय है जब साल के पेड़ों के फूल आने लगते हैं। फूल आने लगते हैं और मौसम ही बड़ा खुशमु, खुशनुमा हो जाता है। स्त्री पुरुष दोनों ही डोल मंजीरे लेकर रात भर नाचते गाते हैं। चारों ओर फैली हुई छोटी छोटी घाटियाँ, लंबे साल के वृक्ष का जंगल और वहीं आसपास बसे छोटे छोटे गाँव, लिपे तुपे की करीने से बुहार और सजाए गए अपने घरों के सामने लोग पंक्तियों में कमर में बाहें डालकर नृत्य करते हैं। बच्चों, आपने देखा, आपने टीवी में देखा होगा कि कमर में बाहों कमर में हाथ डाल के लोग नृत्य करते हैं। हुँ? अगले दिन वे नृत्य करते हुए घर घर जाते हैं और फूलों के पौधे लगाते हैं। फूलों के फूलों के पौधे लगाते हैं। घर घर में चंदा मांगने की भी प्रथा है प्रथा है। पर चंदे पर चंदे में मालूम है क्या मांगते हैं? मुर्गा, चावल और मिश्री। फिर चलता है खाने पीने और खेलों का दौर। तीसरे दिन जाकर पूजा होती है, जिसके बाद लोग अपने कानों में सरई का फूल पहनते हैं। आपने देखा, टीवी में देखा होगा कि कान में सरई का फूल पहना जाता है। इस दिन वे बसंत ऋतु की शुरुआत मानी जाती है। बसंत ऋतु। धान की भी पूजा होती है। पूजा किया किया हुआ आशीर्वाद धान अलग फ़सल में बोया जाता है। तमिलनाडु में मकर संक्रांति या फ़सलों से जुड़ा त्यौहार पोंगल। तमिलनाडु में कौन सा त्यौहार होता है? पोंगल के रूप में मनाया जाता है। इस दिन खरीफ की फ़सलें चावल, अरहर आदि कटकर घरों में पहुँचती हैं। लोग नए धान कूट कर चावल निकालते हैं। हर घर में मिट्टी का नया मटका मटका लाया जाता है। उसमें नए चावल, दूध, गुड़ डालकर उसे पकाने के लिए धूप धूप के चारों ओर पकाने के लिए धूप में रख देते हैं। हल्दी शुभ मानी जाती है, इसलिए सुबह हल्दी को मटके के मुँह, मटके मुँह के चारों ओर बाँध देते हैं। यह मटका दिन में साढ़े दस हजार, मटका दिन में साढ़े दस हजार बजे तक धूप में, यह मटका दिन के साढ़े दस बारह बजे, साढ़े दस या बारह बजे धूप में रख दिया जाता है। बच्चों, इस समय क्या होता है, धूप बहुत तेज होती है। जैसे ही दूध में उफान आता है, जैसे ही दूध में उफान आता है तो दूध चावल मटके से बाहर गिरने लगता है। तो पोंगल, पोंगला पोंगल, पोंगला पोंगल खिचड़ी का उफान आ गया के स्वर सुनाई देते हैं। दूसरी ओर गुजरात में पतंगों के बिना तो मकर संक्रांति का जश्न अधूरा ही माना जाएगा। इस दिन आसमान की ओर यदि नज़र उठाएँ तो शायद हर आकार, शायद हर आकार और रूप रंग की पतंगें आकाश में लहराती हुई मिले। प्रत्येक गुजराती, चाहे वह किसी भी धर्म, जाति या आयु का हो, पतंग उड़ाता है। हजारों लाखों पतंगों में से सूर्य, सूर्य भी ढक जाता है। आपने देखा ना, अब पतंग का जोश तो बच्चों के अंदर बहुत ही होता है, होता है ना। बसंत पंचमी पे कुमाऊं में मकर संक्रांति को धूतिया भी कहते हैं। इस दिन आटे और गुड़ को गूंद कर पकवान बनाए जाते हैं। इस पकवानों को तरह तरह से आकार दिए जाते हैं, जैसे डमरू, तलवार, दाड़िम का फूल आदि। पकवान को तलने के बाद एक माला में पिरोया जाता है। माला के बीच में संतरा और गन्ने की गडेरी पिरोई जाती है। यह काम बच्चे रुचि और उत्साह के साथ करते हैं। बच्चे कैसे करते हैं काम? रुचि और उत्साह के साथ करते हैं। सुबह बच्चों को माला दी जाती है। बहुत ठंड के कारण पक्षी पहाड़ों से चले जाते हैं। उन्हें बुलाने के लिए बच्चे इस माला के पकवान तोड़ तोड़ कर पक्षियों को खिलाते हैं और गाते हैं। कौवा आओ कौवा आओ दूध आओ, ले कौवा बड़ो, मैं के दे जा सोने की सोने का घड़ो, खा ले पूरी, मैं के दा जा सोने की छुरी। इसके साथ ही जिस चीज़ की, जिस चीज़ की कामना हो वह मांगते हैं। जिस भी चीज़ की कामना हो वह मांगते हैं। ना कितने जिस चीज़ की मांगना हो वह मांगते हैं, है ना। कितने अलग अलग अंदाज मकर संक्रांति मनाने की। कहीं दूध चावल गुड़ की खीर बनती है तो कोई पांच आकार के नए अनाज की खिचड़ी बनाता है, तो कहीं कहीं लोग सैलाब नदी के स्थान के लिए उमड़ पड़ता है। लोग ठंड में ठिठुरते रहेंगे पर बर्फीले पानी से पानी में कम से कम एक डुबकी तो जरूर लगाएँगे। हाल यह होता है कि इन जगहों पर तिल रखने की भी जगह नहीं होती। तिल से याद आया, मकर संक्रांति के दिन पानी में तिल डालकर स्नान करना स्नान करना, तिल दान करना, आग में तिल डालना, तिल में पकवान बनाना विशेष महत्व रखता है। तुम्हारे घर या इलाके इलाके में इस त्योहार को मनाया जाता है। इसे खिचड़ी, पोंगल, मकर संक्रांति या कुछ और कहा जाता है। या तुम फसल से जुड़े कोई त्योहार मनाते हो। यदि तुम आपस में बात करो तो तुम्हें यह जानकर हैरानी होगी कि कई बार एक ही इलाके में रहने वाले लोग इस त्यौहार को अलग अलग ढंग से मनाते हैं। बच्चों, आपने शहर में देखा, शहर में होता है ऐसा कि जो लोग होते हैं अलग अलग ढंग से अलग अलग त्यौहार मनाए, मनाते हैं। खिचड़ी का त्यौहार जो है, फसलों का त्यौहार है, वो अलग अलग तरह से मनाया जाता है। अभी आपको बताया था कि अलग अलग तरह से मनाते हैं, जैसे अभी आपको मैंने बताया था, फिर से एक बार बता देती हूँ। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश मकर संक्रांति या तिल, असम में बिहू, केरल में ओनम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग। तो इस तरह से फसलों के त्यौहार मनाए जाते हैं। बच्चों, आई होप कि आपको चैप्टर समझ आ गया होगा। Now let's start the exercise of this chapter. बच्चों, आज मैं जो चैप्टर की एक्सरसाइज लेके आई हूँ, पहले मैं लेके आई हूँ शब्दार्थ। शब्दार्थ में है बोरसी, बोरसी यानी कि अंगीठी, आस इच्छा, लापता गायब, फरमाइशी। बच्चों, आप किसी से फरमाइश करते हो तो अपने मन के साथ करते हो ना, मन का जो आपके मन में होती है वही मांगते हो ना, फरमाइश करते हो अपनी माँ माता पिता से। हाक लगाना यानी कि पुकारना, इजहार, किसी भी चीज़ का इजहार करना, जाहिर करना, जोशो खरोश यानी कि उत्साह, हर त्यौहार मनाया जाता है उत्साह से, जश्न, खुशी। एक या दो शब्दों में उत्तर दीजिए। खिचड़ी का क्या तात्पर्य है? बच्चों, मैंने आपको बताया था मकर संक्रांति, इसका अर्थ है खिचड़ी। खिचड़ी जो वर्ड लिया गया है वो मकर संक्रांति के ऊपर लिया गया है। इस दिन लोग क्या करते हैं, अच्छी फसल पैदावार की ओर फसलों के घर आने की खुशी में खुशी का इंतजार करते हैं, है ना। और घर में चहल पहल क्यों थी? आपने चैप्टर पढ़ा कि वो बोलता है बच्चा कि दादी ऐसे थी, दादा ऐसे थे, दादा ने धोती पहनी थी, चाचा ने धोती पहनी थी। तो घर में चहल पहल क्यों थी? घर में सब खिचड़ी का त्योहार धूमधाम से मनाने जा रहे थे। दादी के बाल कैसे लग रहे थे? बताया था ना मैंने, कैसे लग रहे थे? सफ़ेद सेल सेमल की रुई जैसे हल्के फुल्के लग रहे थे। किस माह में भारत की खुशी प्रांतों की फसलों से जुड़ा त्योहार माना जाता है? किस माह में भारत के सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा त्योहार मनाया जाता है? मैंने बताया था जनवरी माह के मध्य में। गुजरात में मकर संक्रांति के पर्व कैसे मनाया जाता है? मकर संक्रांति का त्योहार बच्चे, बूढ़े, बड़े बूढ़े पतंगे उड़ाकर मनाते हैं। गुजरात में कैसे मनाते हैं? पतंगे उड़ाकर।
नेक्स्ट है, मकर संक्रांति के दिन तिल का किस किस तरह प्रयोग किया जाता है? मकर संक्रांति के दिन तिल पानी में डालकर स्नान करना, तिल दान करना, आग में तिल डालना, तिल का पकवान बनाना या इस इस तरह तिल का उपयोग किया जाता है। तिल से बने बच्चों, तिल से बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, आपकी बुक में भी है क्वेश्चन। तिल से तिल से तेल भी निकलता है। और किन किन चीज़ों से तेल निकाल निकाला जाता है उनके नाम का पता, नाम पता कीजिए और लिखिए। बच्चों, इसमें मैंने कुछ लिखे हैं और बाकी आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं, जैसे कि सूरजमुखी के बीज से तेल निकाला जाता है, आंवला का तेल, बादाम का तेल, सोयाबीन का तेल, फूलों से भी तेल निकाला जाता है, सरसों के बीज से भी तेल निकाला जाता है, अरंडी के जो बीज होते हैं उससे भी तेल निकाला जाता है, नीम के बीज होते हैं उससे नीम का तेल निकाला जाता है। आई होप स्टूडेंट्स की आपको चैप्टर समझ आ गया होगा। चैप्टर के साथ मैंने चैप्टर की एक्सरसाइज भी करा दी है। आई होप आपको चैप्टर समझ में आया होगा और एक्सरसाइज की हेल्प मिली होगी। तो बच्चों, अगर आपको एक्सरसाइज की हेल्प मिली है, वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बच्चों, आप वीडियो देख लेते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो। इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट कि आप फर्स्ट टाइम अगर मेरे चैनल पे आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Take care, bye bye.